तो मेरे पास है एक जोटक का G 2101GB यह देखो 2101GB DDR 364-bit इसमने चैण किया है और अगे कोई भी गारस्क काड रिस्व करते हो और मदरबोड पर डालने के बाद अगर आपका मदरबोड टॉन नहीं होता है तो आप माण लोके का अपका गरफेक्ट में कोई भी युक्पोलेंट शर्ट है मस्पट्रेट में आप कोई भी कंपरेज में जिसके वज आप नहीं हो तो इसका हम डेखेंगे जाएक फॉसेस मे शयर क्रूँगा थाकि कोई भी गाफिस्लरक्री आप गए तो आप इजिली इसको फिक्स कर पाओ, तो ग्राफिक्स कार्ट का वीडियो में डालता नहीं हो ज्यादा तर, तो आज एक डालता हूँ, शौर्ट रिलेटेट बॉब्लेम, तो देखो यह हमारा एक नॉर्मल सा बोड जो कि मैंने रखा है, इसको चेक करने के लिए, ग्राफ यह देखो, बीप किया, मतलब यह बोड हमारा ओके है, अभी एक बर मैं SMPS को अन करूंगा, और डिबग कार्ट को ओपन कर देता हूँ, और यह जो हमारा पास जो ग्राफिक्स कार्ड मौजूद है, इस ग्राफिक्स कार्ड को इसमें मैं इंसर्ट करूंगा, इंसर्ट करने के बाद मैं फिर से दो बारा इसको डिबग कार्ड डालूंगा, और ऐसे रखूंगा, ताकि आपको इजिली दिखे, तो अभी देखो, इजिली जो दिख रहा है, जो बोड यह हमने पावार दिया, देखो, पी एसन हमारा रेडी है, और टिगा देने के बाद यह बोड टर तो अब बास्ट हुआ, मतलब देखते क्या हुआ इसको, तो मतलब कही न कही यह देखो, तो कही न कही यह शौट था, जिसके बज़ा से हमारा बोड में यह दुखरियां पर एक मॉस्पेट था, यह अभी बास्ट हुआ है, पर यह मॉस्पेट कहा गया, मुझे भी पता न तो जब भी ऐसे टाइप के काम करो तो आप एक टांसफरेंट जो संग्लाफ होता है, पैन लिया करो, क्योंकि यह बहुत खतरना होता है, कभी कबर बास्ट होके अपना आख में चला जाएगा, तो आपका आख भी मतलब डैमेज हो सकता है, तो यह काम बहुत ही रिस्की है, अगर आप करते हो, यह देखो, मॉस्पिट, नहीं, यह नहीं, पर यह कहां चला गया, बहुत जोर से ब्लास्ट हुआ और कहां चला गया, तो ऐसे में मिश्टेक होके आपके आख में भी जा सकता है, तो बी क्यारफुल, अगर आप जब भी काम करो, तो अगर शॉट रिले मॉस्पिट है, अब के लिएार देख सकतो, यहाँ पर एक मॉस्पिट था, जो की, यह मेरा ब्लास्ट हो चुगा है, तो यही मॉस्पिट शॉट था, ब्लास्ट हो चुगा है, तो अभी और एक पासर सम दीखेंगे, इसको शॉटियूं करने का, तो माला लो यह तो यहां पर एक रेगुलेटर है तो यहां पर हर गार्फिकस पर होता है पर अप्डेट वाला गाफ्रीकस कार्ड ँद्थ और अगर आपको nuclear mo internet कोई और वह सोर्य है यह सद् takes है तो उस टाइब के यह का तीक और थी पिस तो इस वाला जो रेगुर्टकर है हम अब डेक्ष 2 बोट पे डेक्स आप मादर बोट पर कॉमुन सा है देखते है। तो इसमें कितना Volt इम्पूट है कितना Volt Output है यह knowledge आपको होना चाहिए अगर यह आपको है यह टीपूल वन सेवन है तो टीपूल वन सेवन मीन्स इसका का output filterouter. तो input voltage is 12V होना चाहिए हर दो यहाँपर आपको 12V मिलेगा और इधर आपको 5V आउट.. जो पास होता है 12V को converse 5V को यह बाहर निकलता यहाँ बेजता है और यहां पर दरिपर्ण वढ़Да को मिलेगा तो बेसिकली आपको अगर शॉट ग्र तो यह लगा दिया और नेगिटिव को एक मतलब ग्राउन पे कर देना है आपको और पॉजिटिव को लेके आपको बस यह रेगुलेटर का इंपूट में जो 12 बोल्ट सप्लाई का इंपूट था उसी इंपूट में डालना है यहां पर ठीक है तो मैं डालता हूँ तो अभी जो है शॉट यह देखो अभी जो शॉट है हमारा रिमूब हो चुका है मतलब यह तो मॉस्पेट ही ब्लास्ट हो चुका है यह देखो अभी यह शॉट नहीं दिखा रहा है पर अभी यह एंपेर कंसूम कर रहा है पर शॉट नहीं है ठीक है तो तो यहां पर अगर आप टाच करोगे तो जो भी कंपोनेंट कैपसिटर हो, मॉस्पेट हो या फिर आइसी हो, कोई भी अगर शॉट है तो यहां पर आप जब भी 12 बोल्ट इंपुट करोगे तो तब भी आपको शॉट दिखेगा, मतलब कोई भी कंपोनेंट हीट हो जाएगा जो खराब है, तो इस बोड में अभी हो नहीं रहा है, तो बिसिकलिए इसको होना था, पहले ही यह मतलब ब्लास्ट हो कहाँ चला गया, तो अभी क्या करना है, यह जो मॉस्पेट है, यह इंपॉर्टेट मॉस्पेट है, इसको यह फाइबोल्ट सप्लाई को टांसफर करता है, तो इसको क्या करना है, हमको इसको एक मॉस्पेट लगाना है, उसके बाद चेक करना है, और उससे पहले मैं एक बार चेक कर लूँगा, इसका PCV में ग्राउंड में और कोई शॉर्ट है कि नहीं, तो कंटिनिटी मोट पर डालना है, और कैपसिटर जितना है, एक बार च ब्लास्ट हो गया, तो अभी काम है हमारा, एक स्क्राप मदर बोट से ये मॉस्पेट को लेना है, और इसको थोड़ा सा निकालना है, ठीक है, तो ये कैसे में निकाल हूँगा, ये ब्लास्ट हो के ऐसा कंडिशन हो गया, इसका, देखते क्या होता है ये, क्या है? कि ऐसे में मैं कैसे इसको उठा हूँ यह ऐसे ब्लस्ट हुआ है हाँ ऊड़ गया चलो यह देखो यह जो हमारा पार्ट था यह बोड में ब्लास्ट हो के चला गया था यह बाट तो यह मैंने रिमूप कर दिया अभी जो है हमारा यहां पर मॉस्पिट का स्क्षन है तो इसमें आप इजी लिए मॉस्पिट लगा सकते रहे हैं तो स्क्रप कहां पर स्क्रप मिलेगा एक चलो एक मिल गया पर यह 2GB का है ग्राफिक का तो यह बाला मॉस्पेट था ठीक है जो ब्लास्ट हो चुका था तो इसको हम डिमॉप कर लेते हैं और इसी जगा पर सेट करके देख लेते हैं कि ऑंव करें खाना है जिता का बाला मॉस्पेस का तो यह बाला मॉस्पेस का थेखा एक मिले था गरेते हैं यह मॉस्पेट रिवूव हो गया तो हटा देते और ड्रेन और सोर्स आपको सई से देखना है उल्टा सिधा हो जाएगा तो पॉल्लिम हो सकता है ठीक है दोबारा ब्लास्ट हो जाएगा तो लगा दिया तो यह जो मॉस्पेट था यह मैंने लगा दिया यह बास्ट हो चुका है था शौट था अब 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 थोड़ा सा क्लीन करेंगे उसके बाद एक बार बाहर से चेक करेंगे कि इसमें शौट है कि नहीं यह फिर से डिसी पाउड़ सप्लाई को हम यहां पर एक ग्राउण देंगे और पॉजिटिव को वह ही जो रेगुलेटर है रेगुलेटर का है इंपूट में डालेंगे ठीक हैं तो पावार दिया । टो इंपूट में हमें तो यह मदर बोट पर इंसर्ट कर दिया ऐसे रखता हूं यह है डिवाग कार्ड नीचे में दे देता हूं तो पावर दिया यह सॉन आ चुका है अब टान ओन करके देखते हैं यह देखो मदर बोट टान ओन हो गया और ग्राफिक्स कार्ड में डिस्पले आता है कि नहीं वह भी देखेंगे एक सेकंड कि एबी बीप नहीं किया पर एबी तो आ गया और ग्राफिक्स कार्ड से कोई कुछ आउट हुआ है क्या नहीं हुआ फिर से एक बार आप करना है क्योंकि यह स्टेबिल रहना चाहिए चलो फिर से पावर देते हैं और टिगर देते हैं ठीक है डिस्प्ले आउट नहीं हुआ एक सेकंड डिस्प्ले आउट नहीं हुआ तो इसे वाप करता हूँ एक बार एसडियमाई देके ट्राइ कर लेता हूँ एसडियमाई से मुझे आसानी से पता चल जाएगा वीजियमें कमी कबार डिस्टाब होता है मूनीटर ही ओफ करके रखा था एसडियमाई टू ओके अब एक बार चेक कर लेते हैं क्या रिजल्ट है टर्न आउन डिस्प्ले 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 कार्ड हमारा ही ठोड हो रहा है ठीक है तो मेरे खैल से यह जो मॉस्पिट है ठीक से लगा नहीं पूल डाउन थोड़ा सा देख लेता हूं लाउन वांस बढल के लाउन आगो को मुए्यान से लेख είναι को मुए्यान शिट कहा था ना यह मॉस्पेट कुछ डिस्टाब कर रहा है शिट कर रहा है होड़ डाउन लगभग हो गया अब एक बार देख लेते हैं इसका दो शॉट जो था यह अरिमूंग हो चुका है पर डिस्प्ले आउट नहीं हुआ अब ही भी अब ही एक बार देख लेता हूँ एक सेकंड मैं पहले देख लो एक बार उसके बाद दिखाता हूँ क्या होता है इसका बोट चल रहा है शॉट नहीं है पर ग्राफिस कार्ड अभी चल रहा है पर डिस्प्ले आउट इसका नहीं हुआ तो थोड़ा सा देख लेता हूँ पॉस करके क्या इशू है देखता हूँ इसमें जो पॉब्लेम है अभी फाइंड आउट हो नहीं रहा है क्योंकि कि में भी इसका बाइस का भी इशू हो चुका है डिस्प्ल आउट नहीं कर रहा है इस्टेप बाइस्टेप देखना पड़ेगा तो लॉंग टाइम हो जाएगा करके देख सकते हो कौन सा कंपोनेंट शॉट है अगर यहां पर आप बोल्टेज इंजेक्ट करोगे तो जो भी कंपोनेंट शॉट है और उससे बड़िया आप यहीं को भी निकाल लिया करे क्योंकि अंदर में भी बहुत सारा कैपसिटर होता है वह भी शॉट हो जाता कभी एकना पड़ेगा टाइम लग जाएगा तो इतना ही रखता हूँ तो इससे जो भी समझ पाए हो कैसे शॉट करता है मुझे लगता है कि आप इसली समझ जाओगे कि कैसे शॉट ग्राफिस कर आए तो कैसे शॉट को रिमूब करना है क्योंकि मदर बोट में डालके यह में short है तो यह छोटा सा एक process मैंने दिखाया वीडियो अच्छा लगे तो like करो मिलते हैं किसी next case study पे love you all जह हिंते हैं किसी पे love you all